आगे जो पॉइंटेड पार्ट था वो कैसा था आपका? नुकीला हुआ नुकीला था और इसे क्या कहते थे? प्रोबोसिस। इसके बाद ये प्रोबोसिस जो है स्टाक से यहाँ पे कॉलर से जुड़ी हुई थी, मीन्स ये पार्ट जो था कॉलर रीजन था। फिर कैसा था आपका? ये बेलनाकार जो भाग था वो ट्रंक भाग था ये, ठीक। तो ये भाग जो हो गया आपका क्या हो गया? प्रोबोसिस हो गया, ये हो गया प्रोबोसिस, ये कॉलर हो गया, ये ट्रंक हो गया। मीन्स BALANOGLOSSUS जो है वो कितने भागों में बटा हुआ है? तीन भागों में बटा हुआ है। फर्स्ट हो गया प्रोबोसिस, सेकंड हो गया कॉलर और तीसरा हो गया ट्रंक। तो जो ट्रंक यानी धड़ का भाग, तो ये ट्रंक भाग भी तीन भागों में बटा हुआ था। यहाँ पे क्या थी? एक विंग थी जो गिल्स को और गोनाड को, मीन्स ऐसे दो विंग्स पंख थी इनकी, यानी मेम्ब्रेन की विंग्स थी जो गिल्स को और गोनाड को ढके रहती थी। तो यहाँ पे क्या थे आपके? गिल्स थे, जिनकी संख्या जो है जैसे जैसे एनिमल की एज बढ़ती जाती थी उनकी ओपनिंग गिल की बढ़ती जाती थी। और यहाँ पे क्या फिर लगे थे? गोनाड लगे हुए थे, इस तरह से फूले फूले गोनाड थे। इसके बाद यहाँ पे क्या था? हिपैटिक सीका, मीन्स उंगली जैसे, ऐसे उंगली जैसे प्रवर निकले थे, जिसे हम क्या कहते थे? हिपैटिक सीका। और फिर यहाँ पे क्या थी? एक एनस, ठीक। तो ट्रंक जो है वो फिर तीन भागों में बटा था, मीन्स जो गिल्स वाला भाग था और ये भाग था आपका वो क्या था? ब्रैंकियल रीजन। ये क्या था? ब्रैंकियल रीजन, ठीक। और ये वाला जो पार्ट था ये क्या था? हिपैटिक रीजन, ये हिपैटिक रीजन था। और ये वाला जो पार्ट था ये किसका पार्ट था आपका? एनस का। तो मीन्स जो ब्रैंकियल रीजन वाला पार्ट था ये क्या कहलाया आपका? प्री हिपैटिक रीजन। और ये वाला पार्ट क्या कहलाया? हिपैटिक रीजन। और ये वाला पार्ट क्या कहलाया? पोस्ट हिपैटिक रीजन, यानी हिपैटिक रीजन का भाग जो है वो पोस्ट हिपैटिक। तो पोस्ट हिपैटिक रीजन में ये वाला जो पार्ट पूरा हो गया ये क्या हो गया? Post hepatic region, post hepatic region, ठीक। तो अब आ, देखते हैं कि BALANOGLOSSUS कैसा है, बेलनाकार है। तो इसकी एलिमेंट्री कैनाल जो है, मीन्स आहार नाल जो है वो कैसी होगी? बेलनाकार होगी।
जब भी हम कोई पाचक तंत्र के बारे में जब पढ़ते हैं तो उसमें दो चीज़ें हम पढ़ते हैं। एक तो जो पाचन करने वाले ऑर्गन, यानी कौन-कौन से आपके ऑर्गन हैं, और दूसरा पाचक जो सिक्रीट करते हैं, पाचक रस जो सिक्रीट करते हैं वो कौन सी ग्रंथियां हैं। तो जब दोनों को हम पाचक सिस्टम तंत्र में हम दोनों को पढ़ते हैं तो हम पहले ऑर्गन देख लें कि पाचन तंत्र में कौन-कौन से मेरे ऑर्गन आते हैं। तो पाचन तंत्र में क्या आता है, एलिमेंट्री कैनाल आती है सबसे पहले, ठीक है। और दूसरा क्या है तंत्र में, दूसरा क्या आता है, ग्रंथियां आती हैं, यानी जो उन पाचक एंजाइम सिक्रीट करती हैं। ये दोनों मिलके पाचन तंत्र जो है कंप्लीट करता है। तो एलिमेंट्री कैनाल में क्या आ गया मेरा, आहार नाल। आहार नाल कहाँ से कहाँ तक फैली होती है, माउथ से लेके एनस तक फैली होती है। मीन्स माउथ से लेके एनस तक एक ट्यूब होती है जिसे हम कहते हैं alimentary canal. Different different part में डिफरेंट डिफरेंट साइज की और शेप की होती जाती है और एनिमल्स में। दूसरा क्या है, पाचक ग्रंथियाँ, ठीक है, डाइजेस्टिव ग्लैंड। तो एलिमेंट्री कैनाल कैसी हो गई, सीधी एक नली की तरह हो गई। तो एलिमेंट्री कैनाल जो है कैसी है, सीधी नली के समान होती है और कहाँ से कहाँ तक फैली होती है, माउथ से लेकर एनस तक फैली होती है। अब इनके भी कई पार्ट्स होते हैं, मीन्स एलिमेंट्री कैनाल्स के भी कई पार्ट्स होते हैं। तो एलिमेंट्री कैनाल माउथ से लेके एनस तक फैली है, तो मीन्स सबसे पहले क्या हो गया, माउथ हो गया। माउथ के बाद क्या हो गया आपका, बकल कैविटी हो गई। नेक्स्ट क्या हो गया, फेरिंग्स हो गया। फेरिंग्स के बाद क्या हो गया आपका, ओइसोफेगस। ओइसोफेगस के बाद इंटेस्टाइन हो गई। तो माउथ, माउथ जो है उसके बाद ओपनिंग क्या हो गई आपकी, बकल कैविटी, मुख गुहिका। तो बकल कैविटी कैसे, अब यहाँ पे डायग्राम आप देख लें, यहाँ पे मैं बता दूं कि कहाँ पे क्या पोजीशन है, फिर हम इनके आ, कैसे मैकेनिज्म्स के बारे में बताएंगे कि कैसे डाइजेशन हो रहा है। तो जब हम इनका लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन जब हम काटते हैं तो हमें ये पार्ट दिखाई दे रहे हैं। एक सबसे पहले जो है वो क्या गई है, ब्लड वेसल्स गई है। ये रेड कलर की जो आप देख रहे हैं ये क्या है आपकी डोर्सल साइड में ब्लड वेसल्स गई है। तो ये क्या है, dorsal longitudinal blood vessels. Red colour की ये जो दिख रही है आपकी लंबी, ये क्या है, डोर्सल लॉन्गिट्यूडनल ब्लड वेसल्स हो गई। ये आगे चल के थोड़ा सा फुला हुआ पार्ट बनाती है जिसे हम क्या कहते हैं, सेंट्रल साइनस। ये क्या सेंट्रल साइनस जो है वो किस तरह कार्य करता है, जैसे हमारा हार्ट होता है इसी तरह ये भी इनका हार्ट की तरह होता है। इनके ऊपर एक कवरिंग होती है, ये ब्लैक ब्लैक सा आपको देख रहे हैं, ये क्या कहलाता है, पेरिकार्डियम।
ब्लड वेसल्स जो है आगे चलकर उंगली जैसे, सीका जैसे, ट्यूबुलर ट्यूब जैसे देखिए डिवाइड हो गई है। ये क्या कहलाएगा आपका? ग्लोमेरुस। ग्लोमेरुलस जो है वो क्या करते हैं? एक्सक्रीशन यानी उत्सर्जन का काम करते हैं, ऐसा माना जाता है। <clears throat> तो ये तो ब्लड वेसल्स की बात होगी। अब यहाँ पे देख रहे हैं कि ये रीजन जो आपका यहाँ से, ये तो प्रोबोसिस रीजन हो गया, ये नुकीला वाला पार्ट इतना यहाँ से लेके यहाँ तक ये पार्ट क्या हो गया आपका? प्रोबोसिस हो गया। प्रोबोसिस के बाद यहाँ से लेके यहाँ तक का पार्ट ये ये जो पार्ट है ये कैसा हो गया आपका? ये कॉलर, <clears throat> ये कॉलर की तरह हो गया। इसके बाद ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हैं ये क्या हो गया आपका? एलिमेंट्री कैनाल जिसमें से गई है, ये क्या हो गया आपका? ट्रंक हो गया इतना पार्ट ये। तो ये प्रो इतना यहाँ से लेके ये पॉइंटेड पार्ट क्या हो गया? प्रोबोसिस, ये पार्ट हो गया कॉलर, और ये क्या हो गया इसकी बॉडी यानी ट्रंक हो गया। तो प्रोबोसिस के मिड वेंट्रल साइड में और कॉलर के बीच में क्या होता है, इनका माउथ होता है। तो ये कोलेट्रेट है, कोलेट्रेल से ऐसे घिरा होता है। यहाँ पे ये क्या हो गया, इसका माउथ हो गया आपका, ठीक है। यहाँ पे प्रोबोसिस में एक कैविटी पाई जाती है जिसे हम कहते हैं प्रोबोसिस सील। इसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा आप देख रहे हैं कर्व लाइक स्ट्रक्चर है ये ये क्या कहलाता है, मिड डॉर्सल प्रोबोसिस पोर। ये जो है आपका ये क्या है, मिड डॉर्सल प्रोबोसिस पोर है। ये ये क्या है आपका मिड डॉर्सल प्रोबोसिस पोर। यहाँ पे ये ट्यूब लाइक मीन्स माउथ के थोड़ा सा वेंट्रल साइड पे आगे की तरफ क्या कहलाता है, एक जो है बक्कल डाइवर्टिकुलम पाया जाता है, मीन्स ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है, जिसे ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है जिसे हम क्या कहेंगे, बक्कल डाइवर्टिकुलम बोलते हैं। ये क्या है, बक्कल डाइवर्टिकुलम। इसे और भी क्या कहा जाता है, बक्कल डाइवर्टिकुलम को स्टोमोकॉर्ड कहा जाता है। तो ये क्या है आपका बक्कल डाइवर्टिकुलम है। इसके बाद यहाँ पे यू शेप आप देख रहे हैं स्ट्रक्चर, यू शेप स्ट्रक्चर जो है वो क्या है, प्री ओरल सीलियरी ऑर्गन। ये जो स्ट्रक्चर है ये क्या है, प्री ओरल सीलियरी ऑर्गन। इसमें क्या होते हैं, सीलिया, ये लंबे लंबे ऐसे आप देख रहे हैं ये सीलिया निकले रहते हैं। तो ये क्या काम करता है, ये फ़ूड को टेस्टिंग का काम करता है। मीन्स फूड को ये टेस्ट करता है, अगर इसके पसंद के फूड हैं तो ये अंदर पास करेगा, नहीं तो ये क्या करेगा, कॉलर जो कोलेट्रेल है कॉलर रीजन का वो बंद हो जाएगा यहाँ पे, और माउथ जो है वो बंद हो जाएगा, मीन्स रिजेक्ट कर देंगे वो जो फूड पार्टिकल है उसको वो रिजेक्ट कर देगा। तो ये प्री ओरल ऑर्गन कहलाता है। अब माउथ से थोड़ा सा आगे मीन्स कॉलर रीजन में आपका क्या है, बक्कल कैविटी यानी मुख गुहा पाई जाती है। तो यहाँ पे बकल कैविटी है। बकल कैविटी से थोड़ा सा पीछे और ये ट्रंक रीजन के आगे बीच में क्या है, फेरिंग्स पाई जाती है। ये क्या है आपका फेरिंग्स रीजन है। अब फेरिंग्स जो है तो क्या क्या पार्ट हो गया आपके, माउथ हो गया। माउथ कहाँ पे खुला है, प्रोबोसिस और कॉलर के वेंट्रल रीजन पे ये यहाँ पे माउथ है, इसके मिड वेंट्रल साइड में माउथ होगा। इसके बाद यहाँ पे क्या हो गया आपका, ये बक्कल, ये पोर्शन क्या हो गया आपका, बक्कल कैविटी का हो गया। इसके बाद यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, फेरिंग्स रीजन हो गया। ये क्या कहलाती है, फेरिंग्स या मुख ग्रसिका कहलाती है। अब फेरिंग्स जो है ये दो भागों में बटी होती है। मीन्स यहाँ पे ये आप देख रहे हैं, एक ये पार्ट हो गया और एक ये पार्ट हो गया। तो जो ये किससे बटी हुई है आपकी, पैराब्रैंकियल, ये क्या है आपका, पैराब्रैंकियल रिग्ड है। ये जो है आपका पैराब्रैंकियल रिग्ड है। तो ये दो पार्ट में फेरिंग्स जो है वो बटी हुई है। तो जो ऊपर वाली फेरिंग यहाँ से लेके यहाँ तक का पार्ट क्या कहलाया आपका, ये डोर्सल हो गया। और यहाँ से लेके ये जो नीचे वाला पार्ट हो गया, ये क्या हो गया, वेंट्रल पार्ट हो गया। तो फेरिंग्स जो है दो पार्ट में बट गई, एक क्या हो गई आपका वेंट्रल ब्रैंकियल रीजन। ये क्या है आपके गिल्स हैं, ये यू शेप्ड ऐसे ऐसे जो आप देख रहे हैं वो क्या है आपकी गिल्स स्लिट हैं। तो ये इसकी क्या है आपकी गिल्स स्लिट हैं। और ये जो है आपकी यू शेप्ड है, यानी टंग, हमारे टंग की तरह, ज़बान की तरह ये दिख रहा है। तो ये से हम क्या बोलते हैं, टंग बार। तो ये क्या हो गया आपका, ये आपकी गिल्स स्लिट हो गई, ये टंग बार एक एक की बनी हुई है, तो ये टंग बार हो गया। अब ये पूरा रीजन क्या कहलाता है, फेरिंग्स, ये जिस जहाँ तक ये गिल्स स्लिट हैं वो पूरा रीजन क्या कहलाता है आपका, ब्रैंकियल रीजन। यानी ब्रैंकियल रीजन में क्या होंगी आपकी गिल्स, ठीक है। तो ये ब्रैंक, ये पूरा जो है यहाँ से लेके यहाँ तक का ये जो पूरा पार्ट है दोनों, ये क्या कहलाया, ब्रैंकियल रीजन कहलाया। तो ब्रैंकियल रीजन में क्या होंगी आपकी, यहाँ पे ऊपर के साइड डोर्सल साइड पे गिल्स लगी होंगी, तो ये आपकी गिल्स हो गई। और ये रीजन और भी क्या कहलाता है, रेस्पिरेटरी रीजन भी कहलाता है, यानी रेस्पिरेटरी फेरिंग्स। ये फेरिंग्स का पार्ट है ब्रैंकियल रीजन में। तो ये फेरिंग्स जो गई है वो दो पार्ट में बट गई है, एक तो डोर्सल हो गई, एक वेंट्रल हो गई। तो वेंट्रल साइड यानी नीचे के साइड जो फेरिंग्स है वो क्या कहलाएगी, डाइजेस्टिव फेरिंग्स, या क्या कहते हैं वेंट्रल ब्रैंकियल रीजन, यानी ब्रैंकियल रीजन का वेंट्रल साइड है, यानी नीचे वाला साइड है। तो ये ये जो पोर्शन हो गया, ये पोर्शन जो हो गया ब्रैंकियल रीजन के नीचे वाला, वो क्या कहलाया आपका, डाइजेस्टिव फेरिंग्स या वेंट्रल ब्रैंकियल रीजन। ऊपर वाला रीजन क्या कहलाया फेरिंग्स के? ये डॉर्सल डॉर्सल ब्रैंकियल रीजन यानी ऊपर है तो डॉर्सल ब्रैंकियल रीजन कहलाया, या कहलाया ब्रैंकियल यानी गिल्स क्या काम करते हैं, रेस्पायरेशन का काम करते हैं, श्वसन का काम करते हैं। तो ये श्वसन वाला रीजन हो गया। तो ये क्या हो गया आपका रेस्पिरेटरी रीजन, यानी रेस्पिरेशन का काम कर रहा है, तो ये रीजन क्या हो गया, रेस्पिरेटरी रीजन हो गया। ये आपका रेस्पिरेटरी फेरिंग्स हो गई, या इसे क्या कहेंगे, dorsal branchial region, means branchial का ये डॉर्सल साइड है। ठीक, अब इसके बाद ट्रंक में ही आपका फेरिंग्स किस में खुलती है, ओइसोफेगस, यानी फेरिंग्स के बाद क्या है आपका ओइसोफेगस। तो फेरिंग किस में खुलेगी, ओइसोफेगस में खुलेंगी। तो ओइसोफेगस यानी फेरिंग्स जो है किसमें खुली, ओइसोफेगस। तो ब्रैंकियल रीजन के बाद वाला पार्ट क्या कहलाता है, ओइसोफेगस कहलाता है। और ये पार्ट जो है वो कैसा होता है, छोटा होता है, स्मॉल होता है। और यहाँ पे फिर जो पार्ट आ जाते हैं वो क्या है आपका, इसके बाद वाला जो पार्ट हो गया वो क्या हो गया, इंटेस्टाइन। तो छोटा सा रीजन जो है ब्रैंकियल के बाद वाला जो रीजन है वो क्या कहलाया, ओइसोफेगस। तो ये फेरिंग्स हो गई, ठीक है, ब्रैंकियल यहाँ तक, और ब्रैंकियल के बाद फिर क्या हो गया आपका, ओइसोफेगस हो गया, ये ओइसोफेगस। अब ओइसोफेगस किस में खुलेगी, इंटेस्टाइन में खुलेगी। इसके बाद वाला पार्ट क्या हो जाएगा, इंटेस्टाइन, यानी ओइसोफेगस हो गया यहाँ तक, ठीक है, ये पार्ट इतना ओइसोफेगस। ओइसोफेगस में उसके बाद पूरा पार्ट मीन्स ओइसोफेगस आपका इसके बाद का जो पूरा पार्ट है, यहाँ इसके बाद का जो पूरा पार्ट है वो क्या हो गया आपका, इंटेस्टाइन हो गई। और इंटेस्टाइन किस में खुली, ये।